Hello guys welcome to my karwachauth vlog. और अगर आपने इससे पहले वाला व्लॉग जो मैंने karwachauth के प्रेप की थी वो नहीं देखा होगा तो ज़रूर देखिए। और आप लोग नीचे कमेंट कीजिए आप में से किस किस ने karwachauth का व्रत रखा है। तो ये अर्ली इन द मॉर्निंग है, सरगी का वक्त है, आप देख सकते हैं बहुत अंधेरा है। और मैं सुबह सुबह उठ के नहा धो के अब मैं अपनी सरगी खाने के लिए बिल्कुल तैयार हूँ। तो सरगी में मैं कुछ भी डीप फ्राइड वगैरह नहीं लेती हूँ। मैंने यहाँ पे सिर्फ सीड्स रखे हैं थोड़े से you know एनर्जी के लिए, और एक जूस रखा है हाइड्रेशन के लिए, और एनर्जी के लिए बनाना रखा है। अ, मेरी सासू माँ नहीं भिजवाती है सरगी बिकॉज़ हमारे वहाँ रीति रिवाज है ही नहीं। तो मैं सोचती हूँ कि मैं थोड़ा हेल्दी खा लेती हूँ ताकि पूरा दिन अच्छे से गुजर जाए। अगर हम डीप फ्राइड या कुछ ऐसा खाएंगे तो हमें ज़्यादा प्यास लगेगी और बहुत प्रॉब्लम होगा। अब सरगी के बाद हम लोग सीधा चलते हैं मेरे लुक पे। तो ये मेरी, अ, you know karwachauth की साड़ी है। मैंने ये तीन चार दिन पहले लिया था और फटाफट you know जल्दबाजी में सिलवा लिया था बिकॉज़ मुझे ये साड़ी इतनी खूबसूरत लगी और मुझे karwachauth पे पहनना था। और ये मैंने हेयर स्टाइल किया है, ये बेसिकली इसमें मैंने एक्सटेंशंस लगाए, ये मेरे रियल हेयर नहीं है, बट बहुत मज़ा आ रहा है इसे you know look को कंप्लीट कर रहा है। और karwachauth के दिन भले आप पूरा दिन फास्ट रखो, एक अलग ग्लो रहता है चेहरे पे। तो यहाँ पर वीडियो निकाला जा रहा है और ये मैं अपनी मेहंदी दिखा रही हूँ। ये मेहंदी मैंने खुद ही लगाई है अपने हाथों पे, और राइट हैंड पे तो लगा नहीं सकते तो मैंने छोटे-छोटे ऐसे डॉट्स लगा लिए। तो अब पूजा का वक्त हो रहा है, तो इसके बाद सीधा मैं पूजा करने के लिए जाऊँगी, karwachauth की पूजा। तो यहाँ पे मैं थाली में सजा रही हूँ। ये मैंने चांदी की थाली ली है, मतलब ऐसे मौक़ों पर ही इनका उपयोग होता है। तो इस पे मैं अपनी सास के लिए जो जो चीज़ें लेकर आई थी वो रख रही हूँ। मैं ऑलरेडी ये सब आपको दिखा चुकी हूँ। मैंने थोड़ा सा अमाउंट वगैरह भी रखा है। और उसके साथ साथ एक और थाली है जो मैं अपनी हेल्पर को देने वाली हूँ, जिसका सामान। तो इसमें मैंने पांच तरीके के फ्रूट रखे हैं और साथ ही में मिठाई और थोड़ा सा कैश रखा है। तो ये मेरी थाली तैयार है। और ये है karwachauth माता। यहाँ पे मैंने दो करवा रखे हैं और पूजा की थाली, उसमें सारी चीज़ें मैंने ऑलरेडी रख दी है टाइम टू टाइम। रोली रख दिया है, बाती बना के दिया में रख दिया है, बस उसमें घी डालना बचा है। तो ये एक करवा में मैंने पानी डाला है और इसके साथ एक रुपये का सिक्का डाला है, और दूसरे करवा में मैंने चावल और एक रुपये का सिक्का डाला है जो कि मेरी सासू माँ को जाएगा साड़ी के साथ साथ। और ये पूजा की तैयारी है। अगर थोड़ी सी भी चूक हो जाती है तो आई एम रियली सॉरी, मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि हमारे यहाँ नहीं करते हैं। मुझे जैसा जैसा बताया गया था पहली बार, मैं वैसा वैसा कर रही हूँ। तो ये एकदम बिल्कुल मैंने तैयार करके रखा है कि एकदम लास्ट मोमेंट पे हड़बड़ी ना हो। तो अब यहाँ पर पूजा का मुहूर्त आ गया है, तो मैं पूजा वगैरह मैंने स्टार्ट कर दिया है। तो सबसे पहले मैं रोली निकाल के दोनों करवा पे बांध रही हूँ और इसके बाद मैं अपने हाथ पे भी बांधने वाली हूँ।
आप लोग भी बताइएगा कि आपकी तरफ़ कैसे करते हैं। जैसे मुझे पता है ये पूजा वगैरह कई लोग मंदिर में जाके करते हैं, कई दोस्तों के साथ सब लोग मिल के करते हैं, बट मैं अकेले ही अपने ही घर पे करती हूँ। तो आप लोग भी ज़रूर बताइए आप कैसे करते हैं। तो ये मैंने रोली बाँध दी है, अब मैं अपने हाथ पे भी बांधने वाली हूँ। रोली वगैरह बांधने के बाद अब हम लोग पूजा की विधि स्टार्ट करेंगे। उसके लिए पहले हम करवा वगैरह की पूजा करेंगे, यानी हम लोग जो हमारा कुमकुम है वो करवा पे लगाएँगे, दोनों करवा पे लगाएँगे। और उसके बाद हम उसी तरीके से karwachauth माता को भी और जो उसमें गणेश जी है, लक्ष्मी जी है, सब पे टीका लगाएँगे। और ख़ुद को टीका लगाना बिल्कुल मत भूलिए, और आपके साथ अगर कोई और भी है तो उनको भी ज़रूर टीका लगाइए। और साथ ही साथ यहाँ पर जो सामान है जो मैं अपनी सास को देने वाली हूँ और जो अपनी हेल्पर को देने वाली हूँ, उस पर भी मैं टीका कर रही हूँ। अब इसके बाद अगरबत्ती भी जलाएंगे, पूजा अच्छे से करेंगे। अगरबत्ती की खुशबू से ना पूरा घर महक जाता है, एकदम पावन हो जाता है। मैं सोच रही थी काश मेरे साथ मेरी सासू माँ भी होती, कितना अच्छा लगता। भले हमारे वहाँ नहीं है रीति रिवाज, लेकिन फिर भी जब ये व्रत हम अपने सासू माँ के बेटे के लिए कर रहे हैं तो उनका भी रहना बनता है। और मुझे आज तक कभी मौका नहीं मिला उनके साथ व्रत रखने का। और यहाँ पर मैंने पूजा वगैरह करने के बाद अब मैं कथा पढ़ रही हूँ, और कथा पढ़ते हुए अपने you know हाथ में थोड़े से चावल मैं डालने वाली हूँ। और जैसे एक कथा समाप्त होगी मैं एक करवा के अंदर चावल डालने वाली हूँ, उस करवा में जिसमें पानी है। और जैसे कथा समाप्त होगी मैं थोड़े से चावल अपने पल्लू में भी बांध के रखूँगी, ताकि मैं व्रत खोलते हुए चांद देखने के बाद उस चावल को भी मैं करवा जल के साथ you know अर्पण कर पाऊँ। और यहाँ पर पूजा संपन्न होने के बाद मैं सूर्य देवता तो दिख नहीं रहे बादलों की वजह से, लेकिन मैं प्रदक्षिणा कर रही हूँ और उनको जल अर्पण कर रही हूँ। इससे पूजा संपन्न हो जाती है। और इसके बाद कुछ लोग पानी पीते हैं, कुछ लोग चाय पीते हैं, कुछ लोग एक फल भी खा लेते हैं, बट मैं ऐसा कुछ नहीं करती हूँ।
तो ये हमारी पूजा एकदम संपन्न हो गई है। और उस दिन Mumbai में इतने बादल थे, बारिश भी हो रही थी। और ये पूजा की थाली सजा के रखी है मैंने। इस बीच मैंने प्रसाद बना लिया था और ये हलवा के मैंने गोले बनाए हैं यहाँ पर, लड्डू जैसे। हलवा, छोले, पूरी सब बन के रखे हुए थे। बस चाँद का इंतज़ार हो रहा था। और Mumbai में चाँद सवा दस बजे आया था, इतना इंतज़ार करवाने के बाद और हमारी पूजा संपन्न हो गई। और उसके बाद हम लोगों ने प्रसाद खाया। तो ये पूरी है, हलवा है, छोले है और थोड़े पकौड़े हैं। इतना स्वादिष्ट रहता है, लेकिन हम लोग ज़्यादा नहीं खा पाते ना पूरा फास्ट रखने के बाद। तो आपने क्या-क्या पकवान बनाए मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you so much, bye.